Network Marketing करने वाले सभी लोग ध्यान दें, यदि आप Network Marketing में सफल होना चाहते हो, आपको जब भी वक्त मिले, जब भी आपको लगे आपके पास अभी कोई काम नहीं है, आप खाली बैठे हो, आप घर से निकल जाइए, आप मार्केट में घूमने के लिए चले जाइए और जो भी दुकानदार आपको खाली बैठा हुआ मिले, सीधे जाके उसी से बातें करना चालू कर दीजिए। बातें क्या करनी है? मेरा नाम Mukesh Singh है, मतलब जो आपका नाम है नाम बताइए, मैं आपके पास ही रहता हूं, एक बहुत बड़े मिशन पे काम कर रहा हूं या एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूं जिसके लिए मुझे कुछ महत्वाकांक्षी दुकानदारों की आवश्यकता है जो अपनी दुकान के साथ बीस तीस हजार रुपए महीना एक्स्ट्रा कमाना चाहते हैं। यदि आपकी नॉलेज में ऐसा कोई व्यक्ति हो तो आप मुझे जरूर बताइएगा। ये मेरा विजिटिंग कार्ड है। अभी मैक्सिमम केसेस में सामने वाला व्यक्ति आपसे एक सवाल पूछेगा, काम क्या है, और जैसे ही वो आपसे पूछे काम क्या है, आप उसको बोलिए आपकी दुकान बंद किस दिन रहती है, उस दिन हम आराम से बैठ के डिस्कस करेंगे, अभी कस्टमर आ सकता है, डिस्टरबेंस होगा, इसीलिए अभी सही नहीं रहेगा। और फिर जो दिन भी वो बताएं कि जिस दिन उनकी दुकान बंद रहती है, उस दिन आप उनसे मिलने का अपना टाइम सेट कर लीजिए। उनको बोलिए सर आप मेरे घर आ जाइएगा या मैं आपके घर आ जाऊंगा या कहीं रेस्टोरेंट में बैठ लेंगे, जैसा भी आपको अच्छा लगेगा उस हिसाब से मैनेज कर लेंगे। बाकी यदि आपको कोई दिक्कत ना हो तो मैं आपका नंबर ले सकता हूं क्या, और फिर आप उनका नंबर ले लीजिए। और अगले दिन से एवरी डे उनको गुड मॉर्निंग करना चालू कीजिए। बीच में एक दो बार याद दिलवा दीजिए कि हम उस दिन मिल रहे हैं। और ज्यादा बेटर है आप उनको अपने घर इनवाइट कीजिए, बोले आप मेरे घर आ जाइए। फिर उनको आप बुला के बिठाइए, चाय कॉफी पिलाइए, बिस्किट खिलाइए, आपका रिलेशन और मजबूत हो जाएगा। आपके फैमिली के लोगों से मिलने के बाद, आपका घर देखने के बाद उनका आपके प्रति फेथ और बढ़ जाएगा। और फिर आप उनको अपने बिजनेस की जानकारी दे दीजिए। इस पूरे प्रोसेस को बोला जाता है COLD CALLING. हर एक नेटवर्क मार्केटर को COLD CALLING करनी चाहिए। यदि ये आपने करना चालू किया तो आपको जीवन में कभी भी लिस्ट की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ऑलवेज कीप रिमेंबर, जब भी आप खाली बैठे हो, खाली घर पर बैठे मत रहिए, निकल जाइए फील्ड में और जाके ये काम कर डालिए। देखिए सक्सेस आपका इंतजार कर रही है।